नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल Objectivecenter पर। इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Electrical Accessories के बारे में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, यानी कि वैद्युतिक सहायक सामग्री पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे। तो जितने लोग लाइव देख रहे हैं सभी लोग वीडियो को शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ, और डेली शाम को सात बजे लाइव आ जाया करें आप लोग। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, for which of the following material resistance decrease with increase in temperature. निम्न में से किस पदार्थ के लिए तापमान बढ़ाने पर प्रतिरोध घटता है? ऑप्शन है कॉपर, एल्युमिनियम, सिल्वर, जर्मेनियम। तो देखिए कि जिन पदार्थ के लिए तापमान बढ़ाने पर प्रतिरोध घटता है वह है जर्मेनियम। क्यों? क्योंकि जर्मेनियम आपका क्या है, अर्धचालक है आपका। तो अर्धचालक तथा कुचालक पदार्थ का तापमान बढ़ाने पर इनकी जो प्रतिरोधकता होती है वह घटती है, इसलिए इनका प्रतिरोध ताप गुणांक ऋणात्मक होता है। अर्धचालक पदार्थ जैसे कि सिलिकॉन, जर्मेनियम, इन सभी का तापमान बढ़ाने पर प्रतिरोध घटता है। और कुचालक पदार्थ जैसे कि आपके रबर, माइका, प्लास्टिक इत्यादि हो गए, इनका भी यही हाल रहता है। और जिन चालक पदार्थों का तापमान बढ़ाने पर प्रतिरोधकता बढ़ती है उसे हम लोग धनात्मक ताप गुणांक कहते हैं। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दूसरा क्वेश्चन है, thermostat is a device used to. ऊष्मातापी किसके लिए प्रयोग किया जाने वाला डिवाइस है? तो देखिए जो थर्मोस्टेट यूज किया जाता है यानी कि ऊष्मातापी रहता है, इसे हम लोग क्या करते हैं, तापमान को नियंत्रित करते हैं इसके द्वारा। थर्मोस्टेट, थर्मोस्टेट मतलब कांस्टेंट होता है, थर्मो मतलब ऊष्मा, जिसमें ऊष्मा कांस्टेंट रहे यानी कि ऊष्मा का नियंत्रण रहे। तो लेकिन इसमें ऑप्शन आपको यहाँ पर भी मिल जाएगा, पहले वाले में भी तापमान का नियंत्रण, बी वाले में भी तापमान, यानी सब जगह तापमान का नियंत्रण है। लेकिन जो करता है वह करता है कि तापमान का पता लगाने तथा उसे नियंत्रित करने के लिए हम लोग थर्मोस्टेट का प्रयोग करते हैं। तो तापमान का पता लगाने के लिए करते हैं, लेकिन वोल्टता का पता लगाने के लिए हम लोग नहीं करते हैं, तो इसलिए पहला गलत हो जाएगा। दूसरा धारा है, तो धारा को भी नहीं पता लगाने के लिए नहीं इसे यूज करते हैं, सिर्फ तापमान का पता लगाने के लिए और उसे नियंत्रित करने के लिए हम लोग थर्मोस्टेट का प्रयोग करते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, E L C B is a. E L C B क्या है? तो देखिए ई एल सी बी जो होता है यह आपका एक सुरक्षा युक्ति है। तो यहाँ पे आपका ये आंसर करेक्ट हो जाएगा, सेफ्टी डिवाइस। और इसका जो पूरा नाम होता है ई एल सी बी का, वह रहता है अर्थ लीकेज Circuit Breaker होता है। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चौथा क्वेश्चन है, लैचिंग रिले, अर्गलन रिले क्या है? तो देखिए जो लैचिंग रिले रहता है यह रहता है to hold their contact in position after power is cut off. बिजली बंद होने के बाद अपने संपर्क को स्थान पर बनाए रखता है। तो यहाँ पे हमारा पहला आंसर करेक्ट हो जाएगा।
पांचवा है E L C B is use to protect the circuit from. परिपथ को किससे सुरक्षित रखने के लिए ई एल सी बी का प्रयोग किया जाता है? ई एल सी बी मतलब होता है आपका earth leakage circuit breaker. Option है over current, over voltage, leakage current, all of above. तो देखिए जो ई एल सी बी हम लोग यूज करते हैं सुरक्षित रखने के लिए, ये रहता है हमारा लीकेज करंट से। तो परिपथ को क्षरण धारा यानी कि लीकेज करंट से सुरक्षित रखने के लिए हम लोग ई एल सी बी का प्रयोग करते हैं। धात्विक खोल युक्त वैद्युतिक उपकरण, यंत्रों व मशीनों आदि में यदि सजीव चालक यानी कि लाइव कंडक्टर आंशिक रूप से धात्विक खोल को स्पर्श करने लगे तो लीकेज धारा के कारण ऑपरेटर को गंभीर विद्युत झटका लग सकता है। ऐसी स्थिति में सुरक्षा प्रदान करने के लिए हम लोग जो डिवाइस यूज करते हैं वह ई एल सी बी रहता है, यानी कि earth leakage circuit breaker use किया जाता है। छठा क्वेश्चन है, the circuit breaker which generally can not be serviced is. सामान्यतः सर्विस नहीं किया जाने वाला परिपथ वियोजक कौन सा है? Option oil circuit breaker, miniature circuit breaker, air circuit breaker, air blast circuit breaker. तो जो सामान्यतः सर्विस नहीं किया जाने वाला परिपथ वियोजक रहता है वह हमारा रहता है मिनिएचर Circuit Breaker. यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। एमसीबी एक ऐसा परिपथ वियोजक है जो फॉल्ट की स्थिति या ओवर करंट की स्थिति में सर्किट को ट्रिप करके होने वाली हानियों से सुरक्षा प्रदान करता है। यह सामान्यतः एमसीबी की सर्विस नहीं किया जा सकता है, तो एमसीबी की सर्विस नहीं किया जा सकता है, याद रखिएगा। सातवां क्वेश्चन है, which among the following provides protection against electric shock. कौन सा विद्युत प्रघात से संरक्षा प्रदान करता है? ऑप्शन है moulded case circuit breaker, earth leakage circuit breaker, miniature circuit breaker, air blast circuit breaker. तो विद्युत प्रघात से संरक्षण जो प्रदान करता है वह हमारा अर्थ लीकेज Circuit Breaker रहता है। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो अर्थ लीकेज Circuit Breaker जो रहता है यह विद्युत शॉक से सुरक्षा प्रदान करता है। यह एमसीबी की अपेक्षा अधिक अति विश्वसनीय होता है, अतः इसे हम लोग सामान्यतः घरों में विद्युत शॉक से बचाने के लिए लगाते हैं। आठवां है, किसी 132 किलोवोल्ट सिस्टम फेज की ग्राउंड संधारित्र जीरो दशमलव जीरो एक पाँच माइक्रोफैराड और इंडक्टेंस 6 हेनरी है, तो वोल्टेज सर्ज को हटाने के लिए किस सर्किट कॉन्टैक्ट के साथ लगाए जाने वाले प्रतिरोध का मान कितना होगा? तो इसके लिए जो प्रतिरोध का मान होगा यह होगा हमारा 10 किलो ओम। कैसे होगा आइए हम लोग देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे दिया है जो सिस्टम वोल्टेज है हमारा 132 किलो वोल्ट है, जो ग्राउंड धारिता है ये हमारा जीरो दशमलव जीरो एक पाँच माइक्रोफैराड है, प्रेरकत्व है हमारा छः हेनरी है। तो यहाँ पे जो प्रतिरोध कितना होगा, देखिए इसमें जो फार्मूला यूज करते हैं कि वॉल्यूम ऑफ रेजिस्टेंस जो रहता है, वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस ये R equal to one by two under root L by C रहता है। इस फार्मूले से हम लोग निकालेंगे तो ये हमारा दस किलो ओम आ जाएगा।
नौवां क्वेश्चन है, which of the following statement is a disadvantage of an air blast circuit breaker. यहाँ पे कहना चाह रहा है कि एयर ब्लास्ट Circuit Breaker का हानि क्या है। तो देखिए जो पहला ऑप्शन क्या है कि fire hazard are possible with this type of circuit breaker. इस प्रकार के Circuit Breaker से आग के खतरे की संभावना रहती है। तो यहाँ पे ही पहला आंसर सही हो जाएगा कि एयर ब्लास्ट Circuit Breaker जो हानि है कि इस प्रकार के Circuit Breaker से आग लगने की संभावना होती है। और क्या है कि इसके लिए वायु संपीड़क की भी आवश्यकता होती है, ये भी इसका हानि है। और क्या हानि है कि यह रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज की संभावना भी अधिक होती है इसमें, और करंट चोकिंग अधिक होने के कारण अतिवोल्टता की भी संभावना इसमें रहती है। तो ये सब इसके हानियाँ हैं एयर ब्लास्ट Circuit Breaker के। दसवां क्वेश्चन है, in a short circuit test on a circuit breaker the following reading were obtained on single frequency transient. Time to reach to the peak restriking voltage equal to 50 microsecond. B है आपका the peak restriking voltage 125 kilo volt, what is the its average triple R V. तो यहाँ पे आगे आइए, इसका हम लोग थोड़ा हिंदी देख लेते हैं कि किसी Circuit Breaker पर किए गए शॉर्ट सर्किट जांच में सिंगल फ्रिक्वेंसी ट्रांजिएंट पर निम्नलिखित रीडिंग प्राप्त हुआ था। पहला है आपका कि पीक रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज तक पहुंचने का जो समय है यह आपका 50 माइक्रोसेकंड है। बी है आपका कि पीक रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज आपका 125 किलो वोल्ट और जो औसत ट्रिपल आर वी कितना होगा। तो औसत ट्रिपल आर वी का जो फार्मूला रहता है तो यहाँ पे जो हमारा बी आंसर करेक्ट होगा, कैसे होगा आइए हम लोग देखते हैं। तो देखिए ट्रिपल आर वी को निकालने के लिए जो रहता है ये हमारा रहता है कि V by T equal to peak value of restriking voltage but time taken to the reach to peak value. तो यहाँ पे हम लोग सारा मान पुट करेंगे तो ये हमारे 125 किलो वोल्ट बट्टे 50 माइक्रोफैराड 50 माइक्रो सेकेंड आएगा। तो ये हमारा आ जाएगा 2.5 किलो वोल्ट पर माइक्रो सेकेंड। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, एक ग्यारह किलो वोल्ट 500 mega volt ampere three phase circuit breaker किसी प्रदोष के कारण अचानक बंद हो जाता है, रेटेड सिमेट्रिकल ब्रेकिंग करंट क्या होगा। तो ऑप्शन दिया है आपके सामने 33 किलो वोल्ट, 20 किलो वोल्ट, 30 किलो वोल्ट, 26 किलो वोल्ट। तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा 26 किलो वोल्ट। कैसे होगा आइए हम लोग देखते हैं। यहाँ पे देखिए दिया है जो वियोजक धारा है हमारा 500 मेगा वोल्ट एम्पियर है, निर्धारित वोल्टता आपका 11 किलो वोल्ट है। तो जो ब्रेकिंग धारा होगी तो ब्रेकिंग धारा का होता है कि braking capacity equal to under root three V rated into I symmetrical. तो यहाँ पे सारा मान पुट करेंगे तो हमारा आई सिमेट्रिकल का मान निकल के आ जाएगा। तो आई सिमेट्रिकल का मान 26 किलो एम्पियर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
बारह नंबर क्वेश्चन है, in a short circuit test on a circuit breaker the following reading were obtained on single frequency transient. A है time to reach the peak striking voltage 40 microsecond, B आपका the peak striking voltage equal to है 150 kilo volt, what is the natural frequency of oscillation of the circuit. किसी Circuit Breaker पर किए गए शॉर्ट सर्किट जांच में सिंगल आवृत्ति ट्रांजिएंट पर निम्नलिखित रीडिंग प्राप्त हुआ था। पहला है आपका पीक स्ट्राइकिंग वोल्टेज तक पहुंचने का जो समय है आपका 40 माइक्रोसेकंड है। पीक स्ट्राइकिंग वोल्टेज आपका 150 किलो वोल्ट है। तो सर्किट के दोलन की प्राकृतिक आवृत्ति कितनी होगी? तो इसकी जो प्राकृतिक आवृत्ति होगी यह बारह दशमलव पाँच किलो हर्ट्ज होगा। कैसे हो गया, यहाँ पे देखिए सोल्यूशन है कि वी मैक्स का मान दिया है डेढ़ सौ गुणे किलो वोल्ट था, तो किलो मतलब एक हज़ार होता तो यहाँ पे दस घात तीन वोल्ट हो गया। फिर टी का मान दिया है आपका चालीस माइक्रो सेकंड, तो इसको हम लोग माइक्रो मतलब होता है दस घात माइनस छः हो जाएगा, तो चालीस गुणे दस घात माइनस छः सेकंड हो गए। और जो रिस्ट्राइकिंग वोल्टता होती है वह होता है रिस्ट्राइकिंग वोल्टता के लिए जो ओमेगा एन का मान होता है omega N equal to two pi F N होता है, equal to one by under root L C हो जाएगा। तो रिस्ट्राइकिंग वोल्टता का जो आवर्तकाल होता है वह T equal to pi by omega N, इससे हम लोग टी का मान निकाल लेंगे, तो T equal to pi under root L C हो जाएगा। तो टी का मान यहाँ पे पुट करेंगे कि pi by two pi F N equal to one by two F N, तो F N equal to one by two T, तो एफ एन का मान हमारा निकल के आ जाएगा साढ़े बारह किलो हर्ट्ज। तेरह नंबर क्वेश्चन है, the G series miniature circuit breaker M C B are used to protecting which of the following appliances. G series miniature circuit breaker का इस्तेमाल निम्नलिखित किस उपकरण की सुरक्षा के लिए किया जाता है? Option electric iron, geyser, heater, air conditioner. तो G series miniature circuit breaker का इस्तेमाल हम लोग जिस उपकरण की सुरक्षा के लिए करते हैं वह रहता है हमारा एयर कंडीशनर के लिए यूज किया जाता है। तो एयर कंडीशनर एसी उपकरण में किया जाता है। एमसीबी का निर्धारण एक निश्चित धारा के लिए बनाया जाता है। जब परिपथ में धारा का मान निर्धारित मान से अधिक होता है तो यह स्वचालित परिपथ को ब्रेक कर देता है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, एक एक हज़ार मेगा वोल्ट एम्पियर तैंतीस kilo volt three phase circuit breaker किसी त्रुटि के कारण अचानक बंद हो जाता है। रेटेड मेकिंग करंट यानी कि पीक करंट कितना होगा? तो यहाँ पे जो पीक करंट होगा यह हमारा होगा चौवालीस दशमलव छः किलो वोल्ट। कैसे होगा, यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि मेकिंग जो करंट होगा यहाँ पे मेकिंग करंट इक्वल टू होता है आपका दो दशमलव पाँच पाँच गुणे ब्रेकिंग करंट। तो यहाँ पे ब्रेकिंग कैपेसिटी निकालेंगे हम लोग, ये under root three V rated into I symmetrical होता है। तो Circuit Breaker की जो रेटिंग होती है आपका दिया है एक हज़ार गुणे दस घात छः मेगा वोल्ट एम्पियर हो जाएगा।
अब वी रेटेड कितना हो जाएगा, तैंतीस गुणे दस घात तीन हो जाएगा। आई सिमेट्रिकल या आई बी इक्वल टू हो जाएगा, आई बी का मान यहाँ पे पुट करेंगे तो हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। यहाँ पे आई बी का मान इतना, और जो मेकिंग करंट होगा यह हमारा दो दशमलव पाँच पाँच गुणे ये आई बी होता है, आई बी रख देंगे, आई बी का मान तो हमारा चौवालीस दशमलव छः किलो वोल्ट एम्पियर आ जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, ओ सी बी का पूर्ण रूप क्या है? तो देखिए ओ सी बी का जो फुल फॉर्म होता है, इसका फुल फॉर्म होता है कि ऑयल Circuit Breaker होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ओ सी बी का पूरा रूप ऑयल Circuit Breaker होता है। इसमें क्या होता है कि आर्क को बुझाने के लिए माध्यम के रूप में हम लोग ऑयल का प्रयोग करते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन है, एच आर सी फ्यूज का आशय क्या है? तो देखिए जो एच आर सी का फुल फॉर्म होता है यह रहता है high rupturing capacity fuse, high rupturing capacity fuse होता है। एच आर सी फ्यूज कारतूसी फ्यूज का ही एक विकसित रूप होता है और इसकी विदारक जो क्षमता होती है यह छाछठ किलो वोल्ट पर 500 मेगा वोल्ट एम्पियर तक होती है, इसलिए इन्हें उच्च विदारक क्षमता वाले फ्यूज कहते हैं, यानी कि हाई रैप्चरिंग कैपेसिटी फ्यूज बोलते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि अर्थ लीकेज Circuit Breaker को हम लोग किस और नाम से जानते हैं? तो देखिए जो अर्थ लीकेज Circuit Breaker को हम लोग रेजिडुअल करंट Circuit Breaker के नाम से भी जानते हैं, यानी कि अवशेष करंट Circuit Breaker के रूप में भी जाना जाता है। धात्विक खोलयुक्त विद्युतीय उपकरणों, यंत्रों व मशीनों आदि में हम लोग लाइव कंडक्टर आंशिक रूप से धात्विक खोल को स्पर्श करने लगे तो लीकेज धारा के कारण ऑपरेटर को गंभीर विद्युत झटका लग सकता है। ऐसी स्थिति में सुरक्षा प्रदान करने वाली युक्ति ई एल सी बी कहलाती है। पी पी का पूर्ण रूप क्या है? तो देखिए ऑप्शन है आपके सामने, personal perfect equipment, personal person perfect equipment, person protective equipment, personal protective equipment. तो देखिए जो पीपी का फुल फॉर्म होता है यह रहता है पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट होता है। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, personal protective equipment. Motor overload relay का प्रयोग आमतौर पर किसके लिए करता है? ऑप्शन निम्न धारा निम्न भार संरक्षण, अधिक भार संरक्षण, अधिक वोल्टेज संरक्षण, अधिक तापमान संरक्षण। तो मोटर ओवरलोड रिले का जो उपयोग आमतौर पर करता है वह अधिभार संरक्षण रहता है। यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। ओवरलोड रिले की जो संरचना इस प्रकार से बनाया जाता है कि यह पूर्व निर्धारित मान की अपेक्षा भार धारा का मान बढ़ जाने पर उत्तेजित हो जाती है और एनसी संयोजकों के द्वारा परिपथ को वियोजित कर देता है। बीस नंबर क्वेश्चन है कि फ्यूज तार में डट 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 प्रतिरोधकता और डट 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 गलनांक होना चाहिए। तो देखिए फ्यूज तार जो रहता है इसकी प्रतिरोधकता निम्न होनी चाहिए और जो इसकी गलनांक होती है यह भी निम्न होना चाहिए। तो यहाँ पे ऐसा ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है कि फ्यूज तार में निम्न प्रतिरोधकता होनी चाहिए और निम्न गलनांक भी होना चाहिए। फ्यूज तार की जो, जो रेटिंग होती है सामान्यतः एम्पियर में व्यक्त की जाती है और फ्यूज तार को हम लोग सजीव या कला तार के साथ या सीरीज क्रम में हम लोग संयोजित करते हैं। फ्यूज एक प्रकार का सुरक्षा उपकरण भी है और फ्यूज सामान्यतः हम लोग लेड्स और टिन से मिलकर बनाते हैं, जिसमें लेड की मात्रा सैंतीस परसेंट होती है और टिन की मात्रा तिरसठ परसेंट होती है। फ्यूज के लिए हम लोग सिल्वर, एल्युमिनियम, कॉपर भी प्रयोग कर सकते हैं। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है, S F six circuit breaker की कार्यशील वोल्टेज कितनी होती है? तो देखिए जो S F six circuit breaker की जो कार्यशील वोल्टेज रहता है यह छत्तीस किलो वोल्ट से सात सौ साठ किलो वोल्ट तक होती है। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। S S S F six का जो पूरा नाम होता है यह सल्फर हेक्सा फ्लोराइड गैस है। S F six type circuit breaker एक विश्वसनीय तथा उच्च वोल्टेज के लिए प्रयुक्त किया जाता है। ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन है, तीन फेज वाली आपूर्ति प्रणाली में किस प्रकार के भू रिसाव Circuit Breaker का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन एकल पोल, दोहरा पोल, तिहरा पोल, चौहरा पोल। तो तीन फेज वाली आपूर्ति प्रणाली में जिस प्रकार के भू रिसाव Circuit Breaker का हम लोग प्रयोग करते हैं वह हमारा चौहरे पोल का रहता है। चौहरे पोल वाले भू सर्किट रिसाव टाइप के Circuit Breaker का उपयोग किया जाता है। Circuit Breaker एक ऐसा मैकेनिकल डिवाइस होता है जो किसी विद्युत परिपथ में फॉल्ट होने पर उस परिपथ को मेन सप्लाई से अलग कर देता है। यह मैनुअली और ऑटोमेटिकली दोनों रूप में संचालित होता है। इन्हें प्रायः हम लोग आर्क बुझाने वाले माध्यम के आधार पर वर्गीकृत करते हैं। तेईस नंबर क्वेश्चन है, ग्रीन नोब एल श्रृंखला एमसीबी का डॉट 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 में प्रभावी ढंग से प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन है motor circuit, lightning circuit, DC circuit, उद्योग सर्किट। तो ग्रीन नोब एल श्रृंखला एमसीबी का हम लोग लाइटनिंग सर्किट में प्रभावी ढंग से प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे हमारा भी आंसर करेक्ट हो जाएगा, लाइटनिंग सर्विस। एमसीबी का जो पूरा नाम होता है यह होता है मिनिएचर Circuit Breaker. यह स्विच और रिले दोनों की भांति कार्य करता है। इसे परिपथ में मुख्य स्विच फ्यूज के समा के स्थान पर प्रयोग करते हैं। यह विद्युत परिपथ को ओवरलोड तथा शॉर्ट सर्किट दोनों से सुरक्षा प्रदान करता है। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है, which of the following option gives the correct expression for fusing current factor. तो देखिए जो फ्यूजिंग फैक्टर होता है तो फ्यूजिंग फैक्टर इक्वल होता है मिनिमम फ्यूजिंग करंट बटे करंट रेटिंग, यानी कि ऐसा ऑप्शन नंबर ए आपको दिख रहा है, यानी कि प्रगलन घटक इक्वल टू होता है फ्यूजिंग फैक्टर मतलब आपका होता है प्रगलन घटक। तो प्रगलन घटक इक्वल टू होता है आपका न्यूनतम प्रगलन धारा यानी कि मिनिमम फ्यूजिंग करंट बटे निर्धारित धारा यानी कि करंट रेटिंग। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा।
और इसका जो मान आता है यह हमेशा एक से अधिक आता है। फ्यूजिंग फैक्टर का मान एक से हमेशा अधिक आता है। और फ्यूजिंग धारा है क्या, यानी कि फ्यूजिंग प्रगलन धारा यानी कि है क्या फ्यूजिंग करंट, तो ये होता है आपका कि वह धारा जिस पर फ्यूज अवयव पिघलकर गिर जाता है उसे हम लोग प्रगलन धारा कहते हैं। निर्धारित धारा की अपेक्षा फ्यूज की प्रगलन धारा उच्च होती है। तड़ित निरोधक डट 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 के बीच जुड़े होते हैं। ऑप्शन है कला और फेज के बीच, भूमि और पोल के बीच, कला और भूमि, कला और पोल। तो देखिए जो तड़ित निरोधक होते हैं यह कला और भूमि के बीच जोड़े जाते हैं। यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। वह टेक्निकल डिवाइस जो बादलों से विद्युत लाइनों पर आने वाली हाई वोल्टेज की सर्ज को भूमि अर्थ की ओर दिशा देता है, लाइटनिंग यानी कि तड़ित निरोधक कहलाता है, लाइटनिंग अरेस्टर कहलाता है। लाइटनिंग अरेस्टर का प्रयोग हम लोग उपकेंद्रों पर सुरक्षा यानी कि प्रोटेक्शन के लिए करते हैं। और आधुनिक लाइटनिंग अरेस्टर में निगेटिव रेजिस्टेंस अभिलक्षण वाले रासायनिक पदार्थों का भी प्रयोग किया जाता है। 26 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा परिपथ स्थिर रिले सरलीकृत ब्लॉक आरेखों में उपस्थित नहीं होता है? ऑप्शन है प्रतीपक, प्रवर्धन, आउटपुट डिवाइस, डी है दिष्टकारी। तो आप लोग इसका करेक्ट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं कि कौन सा परिपथ स्थिर रिले सरलीकृत ब्लॉक आरेखों में उपस्थित नहीं होता है। ये हमारा रहता है प्रतीपक। तो स्थिर रिले सरलीकृत ब्लॉक आरेखों में हमारा एम्पलीफायर, आउटपुट डिवाइस और रेक्टिफायर होते हैं, जबकि इसमें से प्रतीपक रहे यह नहीं रहता है। 27 नंबर क्वेश्चन है कि लाइन रोधक, उपकरण रोधक और व्यास्तर की सबसे सरल सुरक्षा डट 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 किसके द्वारा प्रदान की जाती है? ऑप्शन है प्रोत्कर्ष निरोधक, श्रृंग अंतराल, स्विच, दंड अंतराल। तो लाइन रोधक, उपकरण रोधक और व्यास्तर की जो सबसे सरल सुरक्षा होती है यह दंड अंतराल द्वारा प्रदान की जाती है। यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, दंड अंतराल। 28 नंबर क्वेश्चन है, फ्यूज तत्व से होकर गुजरने वाली धारा द्वारा उत्पादित ऊष्मा किसके समानुपाती होती है? तो देखिए ये जो समानुपाती होता है एच इक्वल टू होता है हमारा आई स्क्वायर आर टी के समानुपाती होता है, यानी कि धारा के स्क्वायर के समानुपाती, प्रतिरोध के भी समानुपाती और टेम्परेचर के भी समानुपाती होता है। 29 नंबर क्वेश्चन है, तेल से भरे और गैस दाब द्वारा दाब तार का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो देखिए तेल से भरे और गैस दाब तार का उपयोग हम लोग छाछठ किलो वोल्ट से 132 किलो वोल्ट तक के लिए प्रयोग करते हैं।
तीस नंबर क्वेश्चन है कि ओसीबी का फुल फॉर्म क्या है? तो देखिए ये क्वेश्चन शायद हो चुका है। तो ओसीबी का फुल फॉर्म होता है आपका ऑयल Circuit Breaker. यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ऑयल Circuit Breaker. यह एक प्रकार का परिपथ वियोजक है जो कि आयल के माध्यम से प्रचालित होता है। परिपथ वियोजक परिपथ को ऑन तथा ऑफ करने के का कार्य करता है। एयर ब्लास्ट सर्किट वियोजक में धारा चोपिंग अधिकतम होता है और जो वैक्यूम Circuit Breaker रहता है उसमें क्या होता है कि प्रतिरोध चोपिंग होता है। इकतीस नंबर क्वेश्चन है कि fuse wire is not made of, fuse तार नहीं बनाया जाता है। तो फ्यूज तार किसका नहीं बनाया जाता है? ऑप्शन है लेड, एल्युमिनियम, कॉपर, स्टील। तो फ्यूज तार हम लोग स्टील का नहीं बनाते हैं, तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। फ्यूज तार का जो गलनांक होना चाहिए वह कम होना चाहिए और चालकता अधिक होना चाहिए। फ्यूज तार एक सुरक्षा उपकरण यंत्र होता है। फ्यूज में प्रायः प्रयुक्त होने वाला जो पदार्थ है वह लेड और टिन होता है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, चुंबकीय अधिभार रिले की तुलना में तापीय अधिभार रिले कैसे होते हैं? ऑप्शन उल्लेखनीय आकार में बड़े, धीमे, ताप परिरक्षित, तेज। तो चुंबकीय अधिभार रिले की तुलना में जो तापीय अधिभार रिले होते हैं यह क्या होते हैं? धीमा होता है, यानी कि स्लो होता है। यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। फिर तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, बुखोल्ज रिले आमतौर पर किस पर के संरक्षण के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं? तो जो बुलखेज रिले रहता है यह हम लोग क्या करते हैं कि ट्रांसफार्मर के संरक्षण के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। जो बुलखेज रिले है यह आपका मुख्य सुरक्षा युक्ति है जो ट्रांसफार्मर में आंतरिक दोष पैदा होने की स्थिति की सूचना एक अलार्म में बजाकर देता है और साथ ही ट्रांसफार्मर को स्रोत से वियोजित कर देता है। इसका उपयोग अधिक क्षमता वाले ट्रांसफार्मर में किया जाता है। बुलखोज रिले का प्रयोग हम लोग ऑयल टैंक लगे हुए ट्रांसफार्मर में करते हैं। बुलखोज रिले गैस दाब पर प्रचालित होता है। यह ट्रांसफार्मर के अंदर का प्रदोष उत्पन्न करने पर अलार्म द्वारा सूचित करने का भी कार्य करता है। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, the thermostat is an electric iron is to. एक इलेक्ट्रिक इस्त्री यानी कि आयरन में थर्मोस्टेट क्या कार्य करता है? देखिए जो इलेक्ट्रिक इस्त्री रहता है यानी कि प्रेस जो रहता है उसमें जो थर्मोस्टेट का कार्य रहता है, कार्य इसका यही रहता है कि यह स्विच ऑन ऑफ के दौरान उष्मा को कम करता है, यानी कि regulate the heat by switching on off.
क्या करता है कि निर्धारित ऊष्मा से अधिक ऊष्मा हो जाने पर परिपथ को थर्मोस्टेट ऑफ कर देता है तथा ऊष्मा कम होने पर परिपथ ऑन कर देता है। यही काम होता है थर्मोस्टेट का। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, An E L C B must be always connected in the circuit. एक ई एल सी बी परिपथ में सदैव किसमें संयोजित की जानी चाहिए? ऑप्शन है before energy meter, from supply to load meter, load energy meter, C आपका आफ्टर एनर्जी मीटर और डी है at the tail end of the installation. तो जो ई एल सी बी हम लोग को जो परिपथ में रहता है, इसे हम लोग सदैव क्या करते हैं कि आपूर्ति से भार ऊर्जा मीटर संयोजित करते हैं, यानी कि from supply to load energy meter. यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। ई एल सी बी परिपथ में सदैव सप्लाई से बाहर की ओर संयोजित किया जाता है और जो ई एल सी बी का फुल फॉर्म होता है ये हमारा अर्थ लीकेज Circuit Breaker होता है। दोस्तों इसके आगे का वीडियो हम लोग देखेंगे कल। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं हम लोग कल नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you. यही चैप्टर रहेगा हमारा।